हेलो दोस्तों दोस्तों आज का video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों कई लोगों के मैसेज आ रहे थे कि hanuman chalisa जो होती है वो हम अपने चैनल पर कैसे अपलोड करें, no copyright royalty free. दोस्तों तो आज मैं इसमें बताने वाला हूँ इस video में कि आप कहाँ से hanuman chalisa को अपलोड कर सकते हैं जिसमें आपको copyright क्लेम बिल्कुल भी नहीं आएगा। दोस्तों तो इस video को पूरा लास्ट तक देखना कि कहाँ से कैसे हमें इस सॉन्ग chalisa song को लेना है, म्यूज़िक को लेना है, कैसे लिए जाते हैं no copyright, जितने भी no copyright सॉन्ग वीडियोस होते हैं कहाँ से लेते हैं, ये सारा सब कुछ इस video में आपको मिलेगा। दोस्तों को बिना स्किप किए पूरा देखना, आपका सॉल्यूशन इसी video में मिल जाएगा। दोस्तों कई लोगों के कमेंट आए, इस वजह से ये video मुझे डालना पड़ रहा है। तो दोस्तों आप लोग इस video को सपोर्ट करना, प्यार देना। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल को अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल कर लेना सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना और video कर देना अभी से लाइक दोस्तों, क्योंकि video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। दोस्तों चलते हैं, आपको ले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं सारा सब कुछ लाइव आपको कि कहाँ से कैसे आपको म्यूज़िक को लेना है और कैसे download करेंगे आप लोग। तो चलते हैं, आपको video दिखाते हैं। दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा YouTube का होम पेज ओपन हो गया है। अब आपको बताते हैं किस तरीके से आपको no copyright royalty free music songs कहां से मिलेंगे दोस्तों। तो इस video को पूरा देखना बिना स्किप किए, आपका पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा इसी video में। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि जो मुझे कमेंट आया था उसमें पूछा गया था कि hanuman chalisa copyright free song कहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं जो इसमें बता रहा हूँ तो वो आपको फ्री ही मिलेगा। कुछ भी आप लेना चाहते हैं, कोई भी सॉन्ग या म्यूज़िक लेना चाहते हैं तो यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं, आपको दिखाते हैं। एक चीज़ और आप लोग जान लें कि यहाँ मिल तो जाएगा, लेकिन आपको कुछ फॉलो करना पड़ेंगे जो उनके नियम लिखे होते हैं डिस्क्रिप्शन पर। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आपको जाना है, जैसे कि यहाँ पे हम सर्च करेंगे और यहाँ सर्च करने के बाद यहाँ पे आप लिखेंगे hanuman chalisa no copyright, hanuman chalisa no copyright, hanuman chalisa no copyright free. तो दोस्तों जैसे ही इतना लिखेंगे आप, लिखने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर आ रहा है S B N no copyright music. ये एक चैनल है, इनके चैनल पर आप जाएंगे तो यहाँ से आपको फ्री में मिलेगा। चलते हैं, आपको ये video दिखाते हैं। आगे देखिए, ये आपका रहा video दोस्तों। जैसा कि देख सकते हैं ऐड आ रहा है, इनका चैनल है, ये देख सकते हैं। इनके चैनल पे आप जाएंगे तो इनके चैनल पे कई सारे आपको video यहाँ से मिलेंगे जो copyright फ्री होंगे। क्यों फ्री है इसका भी कारण मैं बताता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पे मोर करते हैं, मोर में जाते हैं, इनके डिस्क्रिप्शन पे जाते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने लिख रखा है पहले से कि you are welcome to use this music in your video. तो उन्होंने कहा है कि आप मेरे चैनल से म्यूज़िक लेकर के अपने वीडियोस पर यूज़ कर सकते हैं।
कैसे? I am not using content ID system copyright free. ये बोल रहे हैं मैंने कोई भी कंटेंट आईडी को नहीं यूज़ किया है, आ सिस्टम पर जितने भी यहाँ पे इनके वीडियोस हैं वो copyright फ्री हैं। It's mean you can monetize your videos instruction. अगर आप इनके चैनल से जो वीडियोस लेते हैं और अपना चैनल मोनेटाइज कराना चाहते हैं कि आपको कोई क्लेम ना मिले, तो उसके लिए आपको कौन-कौन से इंस्ट्रक्शन इनको बोला जा रहा है फॉलो करने के लिए, तो वो आपको फॉलो कर लेने हैं। सबसे पहला इंस्ट्रक्शन इनका है, आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप जाते हैं, जाने के बाद यहाँ पे देखिए सिंपल सा सबसे पहले देखो देख रहा है कि subscribe to the subscribe to this channel. तो सबसे पहले आपको इनके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। लीव अ कमेंट हेयर, आपको एक प्यारा सा इनके चैनल पर इनके वीडियोस पर कमेंट करना है। Don't forget about the credit in the description of your video. कह रहे हैं कि भूलना नहीं है आपको क्रेडिट देना, अगर आप भूल जाते हैं तो आपको copyright क्लेम मिल सकता है। एग्जाम्पल के लिए इन्होंने देखिए इस तरीके से दिया हुआ है कि किस तरीके से आपको क्रेडिट देना है। आपको अपने डिस्क्रिप्शन पर जाके आपको म्यूज़िक के आगे जिस चैनल से आपने लिया है उसका नाम यहाँ पे शो कर देना है और add link to my track, और यहाँ पे कह रहे हैं लिंक भी आपको ऐड कर देनी है। जैसा कि इनके वीडियोस आपने जो लिया है वही वीडियो का लिंक जो होगा वो अपने डिस्क्रिप्शन पे दे देना सिंपली, तो आपको कोई भी copyright क्लेम नहीं देंगे, जिससे आपको मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये सारे इंस्ट्रक्शन इनके कंप्लीट कर लेंगे अगर, तो ये कुछ होते हैं इन लोगों के इंस्ट्रक्शन, तब ये लोग फ्री देते हैं, तो ये आपको फॉलो करने होंगे। इसके बाद आपको दिखाते हैं नीचे ये डिस्क्रिप्शन इनका लगा हुआ है। इसके बाद आप नीचे जब जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका लाइसेंस जो है यहाँ पे दिखाई देता है। एक मिनट यहाँ पे देखते हैं, यहाँ, यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ये सारे copyright फ्री है इनके। ये देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रॉयल्टी फ्री, ये, ये देखिए cool background music royalty free music. तो इनके चैनल पर जितना भी म्यूजिक है ये सारा डिस्क्रिप्शन पे दिया और जो भी आपको चाहिए यहाँ से ले सकते हैं सिंपली। और यहाँ पे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं the best of S B N no copyright music in that travel no copyright music, ये सारा सब कुछ इन्होंने अपने इनके डिस्क्रिप्शन पे जाके आपको डिटेल में ले लेना है। इसी तरीके से आप नेक्स्ट में जाएंगे और सिंपल सा एक और तरीका आपको बता देता हूँ, ये भी तरीका आप समझ लें। जैसे ही आप ये सर्च करते हैं इसके बाद यहाँ पे आपको थ्री बिंदी नज़र आती है ऊपर, यहाँ पे थ्री बिंदी पे आपको साइड पे जाना है। यहाँ पे यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सर्च फिल्टर, यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, तो सबसे ऊपर सर्च फिल्टर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे देख सकते हैं यहाँ पे फीचर्स जहाँ पे लिख कर आ रहा है, यहाँ पे देखिए एक क्रिएटिव कॉमन का ऑप्शन आ रहा है। इस क्रिएटिव कॉमन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे जो अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है इस पे अप्लाई कर देना है। अब यहाँ पे जितने भी आपको वीडियो नज़र आएंगे hanuman chalisa से रिलेटेड, वो सारे आपके copyright फ्री होंगे, क्योंकि ये जो जो इनकी कंटेंट आईडी होती है वो आपको क्रिएटिव कॉमन में मिलती है। तो जैसा कि दोस्तों ये देख सकते हैं hanuman chalisa no copyright 4 मिनट का ये वीडियो है। ये इसको अगर आप यहाँ से अपलोड कर लेते हैं, कैसे अपलोड करना है ये आपको जानना है तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर आपको आना पड़ेगा। इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लें, क्योंकि ये यूट्यूब का एक रिक्वायरमेंट है कि आप यूट्यूब के वीडियोस को डाउनलोड करना नहीं बता सकते, तो ये सॉरी मैं नहीं बता सकता हूँ। आपको अगर जानना है तो आपको मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करना होगा, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से जा कर के आप मुझे मैसेज कर सकते। तो चलते हैं इस वीडियो को हम यहाँ से ओपन करते हैं। यहाँ से ओपन करने के बाद इसको सिंपली यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं इनका ऑप्शन यहाँ पे जो आ रहा है मोर का, यहाँ मोर पे जाते हैं, डिस्क्रिप्शन पे जाते हैं, तो यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं इनके भी डिस्क्रिप्शन पे आप जाकर देखेंगे तो यहाँ पे नीचे सबसे देख सकते हैं ये चीज़, यहाँ पे नीचे आपको दिखा दे, ये देखिए दोस्तों ये लाइसेंस इनका लगा हुआ है, क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन लाइसेंस है, रीयूज़ अलाउ। ये अपने सॉन्ग्स को, अपने वीडियोस को रीयूज़ करने के लिए अलाउ करते हैं, आप, आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इनके, इनके पहले डिस्क्रिप्शन को आपको देख लेना है, जिससे आपको आगे चल के कोई भी दिक्कत ना हो। वैसे तो ये रीयूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन कोई कोई क्या होते हैं कि रीयूज़ करने के बाद कभी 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 ना कभी लाइसेंस अपना चेंज कर देते हैं और फिर उनके दिमाग का क्या कहें कि वो चाहें तो फिर बाद में आपको copyright क्लेम दे सकते हैं, लेकिन जल्दी ऐसा करते नहीं हैं। तो इनके डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ लेना कि इन्होंने रिक्वायरमेंट क्या मांगी है। शायद जिस तरीके से उस वीडियो में मांगा था कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे क्रेडिट दें, उसी तरीके से इसमें भी मांगो। अगर नहीं मांगा है तो कई लोग होते हैं जो क्रेडिट नहीं देते, जो मांगते हैं उनको क्रेडिट ज़रूर दे देना अगर उनका वीडियो आप यूज़ कर रहे हैं तो। तो दोस्तों ये रहा आपको तरीका मैंने बता दिया है कि किस तरीके से आपको no copyright free video यहीं से मिल जाएंगे, तो आपको यहीं से ले लेना है और वीडियो को अपलोड कर देना है, डाउनलोड करके अपलोड कर लेना है। फिर चाहे जहां आप यूज़ करना चाहें म्यूज़िक को आराम से यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, तो कमेंट करके ज़रूर बता देना कैसा लगा ये वीडियो, और नेक्स्ट टॉपिक किस नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे लेकर आऊँ ये भी कमेंट कर देना। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो उसी पे वीडियो बनाकर मैं लाऊंगा। I hope दोस्तों इस वीडियो से आप सीख गए होंगे किस तरीके से no copyright music, no copyright songs कैसे निकाले जाते हैं, कैसे अपलोड करे जाते हैं। तो दोस्तों सारा सब कुछ इसी वीडियो में आपको मिल गया। अगर पूरा वीडियो देखा होगा तो आपके जो भी दिक्कत थी, जो थी परेशानी थी, जो प्रॉब्लम थी आपकी कि hanuman chalisa आपको नहीं मिल रही थी no copyright. एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि ये अभी तो क्रिएटिव लाइसेंस पे है सॉन्ग, लेकिन कभी भी ये चेंज कर सकते हैं, तो आपको इनके डिस्क्रिप्शन पे जाके पहले पढ़ लेना है इन्होंने क्या-क्या दिया हुआ है कि जब आपको इनके चैनल से आप इनके वीडियोस को अपलोड करते हैं तो इनकी कुछ नियम होते हैं, कुछ इनकी वहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है कि उनको कंप्लीट करना होता है। जैसा कि वो कुछ भी डिस्क्रिप्शन पे दे सकते हैं कि उनको क्रेडिट देना, आप उनको क्रेडिट ज़रूर दे दें उस सॉन्ग का, जिससे आप copyright से बच सकते हैं। लेकिन मैं ये दावा नहीं करता कि आपको कभी copyright नहीं आएगा, आ भी सकता है आगे चलकर, लेकिन जो क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस होता है तो उसमें copyright फ्री होता है, वो उसका लाइसेंस जो होता है वो आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा होता है दोस्तों, तो आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं। copyright क्लेम से आपके चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, तो आप अच्छे से म्यूज़िक को यूज़ कर सकते हैं, जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं अगले video में। फिर कोई डाउट अगर होता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें इंस्टाग्राम आईडी पे फॉलो करें, आईडी डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी आपको। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।